Hello viewers, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा एमआई का जो स्मार्ट टीवी है उसका पिक्चर को कैसे एडजस्ट करना है। उसका आपको अगर कलर चेंज करना है, ब्राइटनेस, शार्पनेस, ये सब अगर आपको अगर चेंज करना है तो कैसे आप कर सकते हो, ये आपको दिखाऊंगा। तो इसमें दो चीज़ है, मुझे बहुत देर एक्सप्लोर करने के बाद एक्चुअल चीज़ पता चला। तो नॉर्मली जो टीवी का जो पिक्चर एडजस्टमेंट है वो अलग है। अगर आपके पास कोई एचडी, जैसे आप एचडी या एचडी जो सेट टॉप बॉक्स यूज़ करते हो उसके लिए भी आप ये रिमोट से ही अलग से पिक्चर एडजस्ट कर सकते हो। तो वो कैसे करना है वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो पहले मैं नॉर्मल दिखाता हूँ कि टीवी का कैसे एडजस्ट करते हैं। तो उसके लिए आप क्या करोगे, ये देखिए ये जो वाईफाई ऑप्शन है उसके बाद सेटिंग्स है, या आप और भी जगह से सेटिंग्स में जा सकते हैं। तो पहले आपको सेटिंग्स में जाना है, उसके बाद आपको क्या करना है, एडिशनल सेटिंग्स में आना है, ठीक है। तो एडिशनल सेटिंग्स के बाद आपको डिवाइस प्रेफरेंस में जाना है। तो उसके बाद आपको साउंड के नीचे देखना पिक्चर बोल के एक ऑप्शन है, उसमें आपको जाना है। तो उसके बाद देखिए पिक्चर मोड में आपको आना है। तो इसमें आप स्टैंडर्ड, मूवीज़, स्पोर्ट्स, ये सब कस्टम में जाके आप एडजस्ट कर सकते हो। ये आप पहले से जो प्री डिफाइंड दिया हुआ है स्टैंडर्ड, मूवीज़, स्पोर्ट्स, इसमें आप जा सकते हो, ठीक है। तो कस्टम्स में आप आ जाइए। आने के बाद आप इसमें ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, सैचुरेशन, शार्पनेस ये सब चेंज कर सकते हो। तो इसको सिलेक्ट करके ऐसे आप चेंज कर लीजिए अपने हिसाब से, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये फिफ्टी फिफ्टी करके रहता है, उसके बाद आपको चेंज करना है। तो ये अगर आप चेंज करेंगे, आपका जो सेट टॉप बॉक्स होगा, जैसे मान लीजिए इधर डिजिटल सिटी का सेट टॉप बॉक्स लगा हुआ है, तो उसमें आपका कलर चेंजेस उतना इफेक्ट नहीं करेगा, पिक्चर एडजस्ट नहीं होगा। तो उसके लिए आपको अलग जगह से जाना है। इस तरह का ये ऑप्शन से आके पिक्चर के अंदर आएंगे तो आपका ये काम नहीं करेगा। तो ये वाला तो आपको मैं दिखा दिया कि कैसे आपको एडजस्ट करना है। और इसमें एक प्रॉब्लम क्या है, इसमें आपको पता नहीं चलेगा, जैसे साइड में पिक्चर चल रहा है उसमें पता चलेगा, इसमें आपको नहीं चलेगा। तो इसके लिए पहले मैं ये वाला चीज़ दिखा दिया, अभी मैं बैक कर लेता हूँ। तो बैक करके अभी मैं टीवी को ऑन करता हूँ। जैसे जो सेट टॉप बॉक्स है उसमें एच डी एम आई में आ जाता हूँ, एच डी एम आई वन में आ गया। तो देखिए टीवी चल रहा है। तो इसमें अगर आपको पिक्चर चेंज करना है, ये देखिए एम आई का रिमोट है, इसका जो मिडिल का जो बड़ा वाला स्विच है, ये मिडिल का स्विच को आपको प्रेस करना है, ठीक है। जैसे ही मिडिल का स्विच आप प्रेस करेंगे तो आप देखिए input, source, picture, sound, settings ये सब आएगा। तो आपको ये पिक्चर के अंदर आना है। तो ये पिक्चर के अंदर आप जैसे ही आएंगे तो देखिए साइड में इधर पिक्चर वीडियो चलेगा और इधर आप एडजस्ट कर सकते हो। तो इसमें आप इधर पिक्चर मोड में आइए, इधर आप स्टैंडर्ड या मूवी जो भी है उसको आप सिलेक्ट कर सकते हो चाहे हो तो। ये जैसे मूवी सिलेक्ट कर दिया तो देखिए इसका चेंज हो गया। तो या आप कस्टम्स में भी आ सकते हो, जैसे अभी कस्टम्स में आ गया तो आने के बाद देखिए मैंने सबको 50 रखा। तो इसके बाद आपको जो भी चेंज करना है आप ऐसे चेंज कर लो उसको, ठीक है। आप साइड में पिक्चर भी देख लो कैसे उसमें इफेक्ट कर रहा है, तो इस हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर लो, ठीक है। तो अभी जैसे आपको कलर भी अगर चेंज करना है देखिए तो इसको अभी ऐसे आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो इस हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हो। So thank you for watching this video. If you find the video is helpful, then you can share this video with others and also subscribe my YouTube channel. Thank you.